2024 बहुत सारे बच्चे इस तैयारी में कूद चुके हैं, अपनी तैयारी को बेहतरीन बनाने की कोशिश में लगे हुए हैं और इतना जज्बा दिखाए हुए हैं कि इसी साल सिलेक्शन लेंगे। बट मैं कई सालों से स्टूडेंट्स को पढ़ा रहा हूं, बहुत सारे बच्चों को सफल होते देखा है, बहुत सारे बच्चों को हारते देखा है, बहुत सारे बच्चों को तैयारी छोड़ते देखा है और बहुत सारे बच्चों को दोबारा तैयारी शुरू करके अपनी कुछ गलतियां ठीक करके दोबारा सिलेक्शन लेते भी देखा है। तो यहां पे मैं पांच बहुत जरूरी बातें करने वाला हूं जो आप सभी के सभी लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और 2024 में आपके सिलेक्शन कराने में बहुत बड़ी भागीदारी कर सकते हैं। पांचों की पांचों चेक कीजिएगा कि इनमें से कौन सी गलतियां आप कर रहे हैं और उसके साथ आपको क्या करेक्शंस करनी है। लास्ट वाली मिस्टेक लगभग हर बच्चा कर रहा है, हर बच्चा, और बहुत बड़ा रीजन बनता है उसका कि सिलेक्शन सही से नहीं हो पाता। सबसे पहले मैं बात करना चाहूंगा सबसे पहली मिस्टेक के बारे में। ये पढ़ के समझना हर एक का एक अपना अलग-अलग इंटरप्रिटेशन है। पढ़ रहे होंगे आप नोट बैलेंसिंग, कोई बैलेंसिंग नहीं है प्री और मेंस के बीच में। आपको लग रहा होगा कि मैं ये कहना चाह रहा हूं आप सभी को कि बच्चे प्री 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 पढ़ते रहते हैं, मेंस तो पढ़ते ही नहीं है, मेंस भी पढ़ा करो। नो, प्रॉब्लम आ रही है यहाँ पे, एक, एक नई प्रॉब्लम का जन्म हुआ पिछले डेढ़ दो सालों में। प्रॉब्लम क्या है कि बच्चे, कुछ बच्चे तो ऐसे हैं जो सिर्फ प्री प्री ही पढ़ते रहते हैं क्योंकि वो अपने कंफर्ट जोन में रहना चाहते हैं, पर दूसरी तरफ एक ऐसे बच्चे हैं जो ऑल टाइम मेंस पढ़ते रहते हैं, वो भी एक तरीके से अपने एक कंफर्ट जोन में जा चुके हैं। वो कंफर्ट जोन है साइकोलॉजिकल, उनको फील गुड अच्छा तभी लगता है जब वो डिफिकल्ट कंटेंट सॉल्व करते हैं, मेंस का कंटेंट सॉल्व करते हैं, आराम से सॉल्व करते हैं, तसल्ली से सॉल्व करते हैं। बट कब तक? दोनों ही एग्जामिनेशंस की रिक्वायरमेंट अपनी अलग है। इस एग्जामिनेशन में एक्यूरेसी को कंट्रोल करते हुए बहुत तेज स्पीड चाहिए होती है, इस एग्जामिनेशन में स्पीड नॉर्मल चलेगी, तगड़ी एक्यूरेसी चाहिए होती है। हम इसके हिसाब से तैयार होते जाएंगे तो ये कॉम्प्रोमाइज हो जाएगा, और जब इसके हिसाब से तैयार होते जाएंगे तो ये कॉम्प्रोमाइज हो जाएगा। हमें बैलेंस बनाना पड़ेगा, हमें बैलेंस बनाना पड़ेगा। हमें ऐसे सवाल भी सॉल्व करते रहने हैं जिससे हमारी स्पीड बढ़े, स्पीड टेस्ट लगाते रहें, हम कम समय में ज्यादा क्वेश्चन सवाल सॉल्व करने की प्रैक्टिस करते रहें, मुश्किल क्वेश्चन भी करते रहें ताकि वो एक्यूरेसी, वो थॉट प्रोसेस और वो डेप्थ कॉन्सेप्ट की अटेन कर पाएं। एक तरफा नहीं होना है, दोनों को साथ लेके चलना है। शुरुआत कॉन्सेप्चुअल नॉलेज से होगी, उसके बाद जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो दोनों तरह की प्रैक्टिस कीजिए। शुरुआत कॉन्सेप्ट से करनी है, शुरुआत प्रैक्टिस से नहीं होती है। अगली चीज, avoiding a single subject, chapter fully या फिर पार्शियली। बहुत सारे बच्चे करते हैं गलती। आप में से कई ऐसे बच्चे होंगे जो ये सोच रहे होंगे कि मैं क्वांट में वो वो चैप्टर छोड़ देता हूं, रीजनिंग में उस चैप्टर को नहीं करता हूं, जीए को अभी नहीं करूंगा, जीए को तीन महीने बाद शुरू करूंगा, जीए को छह महीने बाद शुरू करूंगा।
आप कोई भी ना तैयारी परफेक्शन के साथ शुरू होती नहीं है, परफेक्ट तरीके से शुरू नहीं होती है, गलत तरीके से कुछ कुछ कमियां छोड़ते हैं तभी एक दो पेपर ना क्वालिफाई होके फिर आगे का ही होने लगता है। शुरू के हमेशा मिस हो जाते हैं दो तीन पेपर्स। ये बहुत बड़ी कमी है। आप सोच के चल रहे होंगे प्रोबेबिलिटी, मेंसुरेशन, SICI या प्रॉफिट एंड लॉस या फिर कोई ऐसा चैप्टर जो आपको अच्छा सा नहीं लगता है, जो पहली बार में पढ़ के उतना बढ़िया फीलिंग नहीं आई, जिसमें उसको छोड़ के चल जाता हूं। कई बार एग्जामिनेशन में कोई भी चैप्टर डोमिनेट कर जाता है, मेंस में हो या प्री में। प्री में तो फिर भी चीजें कंट्रोल में रहती हैं, मेंस में कई बार एक ही चैप्टर से इतने सारे सवाल आ जाते हैं और वो डोमिनेट कर जाता है पूरे के पूरे पेपर को। ये नहीं चलेगा, छोड़ के नहीं चल सकते। उसके बाद जो सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी होगी ना, आप जब किसी कमजोर चैप्टर को या कमजोर कमजोर सब्जेक्ट को एग्जामिनेशन में लेके जाओगे ना, एक सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी लेके जाओगे, एक डर लेके जाओगे कि यार वो चैप्टर मेरा कमजोर है, सिलेक्शन कहीं वही ना रोक दे मेरा। और उस सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी और डर से वहां पेपर में जो एंजाइटी और डर की वजह से जो हाथ कांपेंगे, एफिशिएंसी ड्रॉप होगी, उसकी एक अलग ही प्रॉब्लम है। अभी समय है, इसका फायदा उठाइए। जितना डिटेल में पढ़ सकते हैं उतना डिटेल में पढ़िए, जितना ढंग से कंप्लीट कर सकते हैं कंप्लीट करिए। कमजोर चैप्टर है उसको अच्छे से, आपको जिस टीचर का समझ आता है उस टीचर से पढ़िए, पर डिटेल में पढ़िए, धागा खोल के पढ़िए, उसको रिवाइज करिए, बार बार सॉल्व कीजिए। जो चैप्टर कमजोर है उसको ज्यादा दिन दीजिए, क्या दिक्कत है, बट कोई कमजोर चैप्टर या कोई भी वीक सब्जेक्ट एग्जामिनेशन के लिए नहीं रखना है आपने। शुरुआत आज से कीजिए, डेली की डेली करंट अफेयर्स निपटाइए, डेली की डेली जो आपको काम दिया जाता है आप नहीं कर पाते एटलीस्ट उसको वीकली साइकिल पे कंप्लीट कर दीजिए। सैटरडे संडे को बचा हुआ सारा काम कंप्लीट कर दिया जो वीक में नहीं हो पाया। तो ये जब साइकिल बनाएंगे ना, ओवरऑल एक प्रोडक्टिविटी आएगी, ओवरऑल कॉन्फिडेंस आएगा, एक स्ट्रॉन्ग तैयारी होगी, आप सही से आगे बढ़ पाएंगे तैयारी में। Studying from all the teachers available. कई बच्चे ऐसा क्या करते हैं, कई बच्चे सोचते हैं जितना ज्यादा कंटेंट उतना ज्यादा बढ़िया। कई बच्चे सोचते हैं भैया रीजनिंग के इस टीचर से ही प्रैक्टिस कर लेते हैं, उस टीचर से ही प्रैक्टिस कर लेते हैं, प्रैक्टिस तो कर रहे हैं, उससे भी कर लेते हैं, इससे भी कर लेते हैं, उससे भी कर लेते हैं। क्वांट के साथ भी यही चल रहा है, जीए के साथ भी यही चल रहा है, इंग्लिश के साथ भी यही चल रहा है। आप पूरा प्रोसेस ही डिस्टर्ब कर रहे हो। बच्चे क्या होता है, आपको आपके टीचर पे विश्वास रखना है और उसके बाद उस टीचर के हिसाब से सारी तैयारी करनी है। एग्जामिनेशन में क्या होता है कि जब भी आप क्वेश्चन को देखने लगते हो ना, हर एक टीचर का अपना एक थॉट प्रोसेस होता है जो बच्चे में वो डालता है। क्वेश्चन को देखना कैसे है, शुरू कैसे करना है, खत्म कैसे करना है, क्या मेथड लगाना है, कब वो मेथड लगाना है, कब ये मेथड लगाना है, वो प्रोग्राम करता है। पर जब आप मोर देन एक टीचर से फॉलो करते हो ना, आपके दिमाग में उस कॉन्सेप्ट की खिचड़ी बन चुकी होती है और आप सिर्फ इसी डायलामा में, इसी कंफ्यूजन में एग्जामिनेशन में टाइम वेस्ट कर देते हो कि मैं मेथड कौन सा लगाऊं।
यार ये टाइप तो ऐसे होता था, ये वैसे किया था, उन्होंने ऐसे किया था, इन्होंने ऐसे किया था, अब मैं कौन सा मेथड लगाऊं? आपका पूरा डिस्टर्बेंस हो जाएगी। आप विश्वास कीजिए, जिस भी टीचर से आप पढ़ रहे हैं उस पर विश्वास कीजिए और 100% उस सब्जेक्ट के लिए उस टीचर को फॉलो कीजिए। कंटेंट की आपको कोई कमी नहीं होगी, मैं तो कमी नहीं छोड़ता हूं। बाकी टीचर्स भी हैं, वो भी अपने अपने टीचर अपने अपने बच्चों के लिए सब बेहतरीन करना चाहते हैं, सब टीचर्स बहुत अच्छे होते हैं। तो आपको एक ही टीचर की आइडियोलॉजी के हिसाब से चलना है और उसी टीचर के हिसाब से आपको पूरा एग्जामिनेशन लिखना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये बहुत जरूरी चीज है। कई बच्चे क्या होता है कि ना एक एक धुन सवार हो जाती है बच्चों के सिर पे कि अब तो मैं सिलेक्शन लूंगा लूंगा, किसी भी कीमत पे लूंगा, किसी भी तर्ज पे लूंगा। क्या करते हैं वो, सुबह उठते हैं, पूरा शाम तक एक ही कमरे में बंद पड़ते रहते हैं। कई कई बच्चे सारी सारी रात पढ़ते रहते हैं, दिन में दो तीन घंटे की नींद ले रहे होते हैं, पूरा पूरा दिन पढ़े जा रहे हैं। ऐसे करते करते पंद्रह बीस दिन, महीना, पैंतालीस दिन, दो महीने, तीन महीने, छह महीने निकल जा रहे हैं। क्या हो क्या रहा है उससे? स्टडी का टाइम बढ़ता जा रहा है, घंटे बढ़ते जा रहे हैं, प्रोडक्टिविटी घटती जा रही है। प्रोडक्टिविटी और एफिशिएंसी ना एक, एक टोटली डिफरेंट डेफिनेशन है। ज्यादा घंटे पढ़ने से प्रोडक्टिविटी या एफिशिएंसी नहीं आती। आप अपनी बॉडी को, अपने शरीर को जिस दिन समझ जाओगे ना, आपकी प्रोडक्टिविटी आ जाएगी। और सारा खेल प्रोडक्टिविटी का है, सारा खेल एफिशिएंसी का है। स्टडी आवर्स को आप बैलेंस कर लो, दो तीन घंटे ऊपर नीचे भी चल जाएंगे, बट प्रोडक्टिविटी को हाई रखो, अपनी एफिशिएंसी को हाई रखो। वो कैसे रखेंगे? एग्जाम्पल के तौर पे कुछ लोगों को दोपहर को सोने की आदत है, दोपहर को एक डेढ़ घंटा नींद लेनी जरूरी है। कई बच्चे नहीं, अब तो तैयारी शुरू हो गई, इस साल पेपर निकालना, मैं दोपहर को नहीं सोऊंगा। क्या होगा, दोपहर को जो उसका सोने का समय होगा उस दौरान उसके वजह से आगे का चार पांच घंटे उसके सुस्ताने में निकल जाएंगे, उसको उतनी अच्छी पढ़ाई नहीं कर पाएगा वो, क्योंकि प्रोडक्टिविटी डाउन हो गई। उससे अच्छा तो एक डेढ़ घंटा सो ही लेता। कई लोग होते हैं जो बाहर ही नहीं निकलते रूम से, फ्रेश एयर ही नहीं लेते इस चक्कर में कि मेरा पंद्रह मिनट भी खराब ना हो जाए। अरे एक बीस पच्चीस मिनट की एक पार्क में वॉक हो जाएगी, वैसे ही आपके बॉडी में दुनिया जहान के अच्छे अच्छे फील गुड वाले हार्मोन्स रिलीज हो जाएंगे, आप बहुत अच्छे से पढ़ाई कर पाओगे फोकस के साथ। तो पूरे दिन में थोड़ा सा समय खुद को भी दो, हफ्ते में एक बार, दस दिन में एक बार कोई छोटी सी दो तीन घंटे की मूवी भी देख लोगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर आपको अच्छा लगता है उसमें। ऐसा नहीं कि भाई अब सर ने बोला तो नहीं भी देखते तो देखने बैठ जानी, नहीं, अगर आपको उस हिसाब से अच्छा लगता था हमेशा, रोज रोज भी नहीं देखनी है, दस पंद्रह दिन में, दो हफ्ते में एक बार चल जाएगी। सीरीज मत उठा लेना बारह बारह पंद्रह पंद्रह घंटे की, ठीक है। तो आपकी बॉडी को समझिए, आपको खुश, खुद को खुश भी रखना है थोड़ा थोड़ा जितना रख सको, ठीक है। और कुछ कुछ समय के बाद जब आप ऐसा कुछ करते रहेंगे जिससे आपको खुशी मिलेगी तो ऑटोमेटिकली प्रोडक्टिविटी आएगी। प्रोडक्टिविटी बहुत मैटर करती है और बच्चे कई इसको बहुत ज्यादा अवॉइड करके चलते हैं। पांचवा जो कि मैंने बहुत जरूरी कहा था, जब आप तैयारी की शुरुआत में होते हैं ना, तो आपको आपके मॉक के मार्क्स दिखाई देते हैं कि भैया अरे सौ मार्क्स का पेपर, मेरे तो सत्ताईस नंबर आ रहे हैं, मेरे तो तीस नंबर आ रहे हैं, मेरे तो पच्चीस नंबर आ रहे हैं। जितने भी सिलेक्टेड बच्चे हैं ना, उनके इतने ही आए थे शुरू शुरू के मॉक टेस्ट में।
Mock test को आपने एक तरीके से एक तरह का फिल्टर समझना है कि ये फिल्टर लगा के आपने चेक किया कि आपकी तैयारी की क्या लेवल चल रहा है। ऑब्वियसली आपका 27 नंबर पे लेवल है अभी तो, पर बढ़ाएंगे ना हम आगे, उसको इंक्रीज करते जाएंगे। शुरू शुरू में आपके सामने अरिथमेटिक या डीआई के क्वेश्चन आएंगे, आपसे नहीं बनेंगे। कई बच्चे वहां पे खुद को किसी से कम समझ लेते हैं, sense of self doubt develop हो जाता है। वो जो सेल्फ डाउट है ना, वो आगे की तैयारी 15-20 दिन इंपैक्ट कर देता है। फिर भी मार्क्स अगर बेटर नहीं होते तो वो चलता जाता है। बच्चा पेपर देने तो जाता है पर बिल्कुल भी इस इंटेंशन से नहीं जाता कि मेरा क्रैक हो जाएगा। वो जाता है सिर्फ एक वैलिडेशन के लिए कि आसपास में दिखूं तो सही कि मैं लगा हुआ हूं, पढ़ाई तो कर ही रहा हूं, बट होना नहीं है मेरा। सबके साथ होता है, सबके साथ, ठीक है। ये शुरू शुरू में होगा। आपको बस एक काम करना है, आपको अपना हर चैप्टर ढंग से कंप्लीट करना है, हर चैप्टर को कॉन्सेप्चुअली स्ट्रांग बनाना है, हर चैप्टर को कॉन्सेप्चुअली स्ट्रांग बनाना है, अपनी स्ट्रेंथ बनाना है। मार्क्स धीरे धीरे इंप्रूव होंगे। आपको कोई भी चैप्टर समझ नहीं आता, आप उसको दोबारा देखो, रिवाइज करो, उसके क्वेश्चन रीसॉल्व करो, दोबारा देखो, रिवाइज करो, क्वेश्चन रीसॉल्व करो, होगा। आपकी विल पावर से, आपकी ताकत से, आपके जज्बे से ऊपर थोड़ी ना है वो चैप्टर, होगा। आप उसको बहुत फोकस के साथ सुनो, समझो, उसको रियल लाइफ से रिलेट करो, उस एग्जाम्पल को रियल लाइफ की किसी चीज से रिलेट करो, ऑटोमेटिकली चीजें याद होंगी। आप जब बार बार रिवाइज करते जाएंगे ना, धीरे धीरे चीजें याद होने लगेंगी, धीरे धीरे दिमाग में बैठने लगेंगी, आपको समझ आने लगेगा कि ऐसा अप्रोच क्यों लगाया, ऐसा क्यों नहीं लगाया। शुरू शुरू में सबके साथ ऐसा होता है, आप कोई अलग नहीं हो। फिर धीरे धीरे मार्क्स भी बढ़ने लगेंगे। जब आपके चैप्टर्स कंप्लीट होने लगेंगे ना, फिर धीरे धीरे मार्क्स भी बढ़ने लगेंगे। आपने लगे रहना है। मार्क्स को ऐसा नहीं कि 10-15 बढ़ गए तो रुक जाना है, नहीं, हमको टारगेट रखना है कि हम 100 में से 90-95 तक जाएंगे, रुकना नहीं है। जब भी लगे ये चैप्टर कमजोर है, बैठ गए भाई, एक दो दिन उसी चैप्टर पे लगा के उसको स्ट्रांग बना लिया, रिवाइज कर लिया, सब होगा। अपने आप पे विश्वास रखिए, वो ऊपर वाला आपकी कोई एक एक मेहनत को गिन रहा है, वो खाली नहीं जाने देगा। आपके पेरेंट्स के मुंह पे वो स्माइल आएगी, जो स्माइल आप देखने के लिए तरसते हो ना, एक प्राउड वाली स्माइल, जब मम्मी पापा ऐसे हक कर लेते हैं कि वाह मेरे बेटे ने कितनी बड़ी चीज अचीव कर ली है। वो सबके सबके किस्मत में है वो। उतनी मेहनत करनी पड़ेगी, उस ऊपर वाले को प्रूव करना पड़ेगा कि मैं मेहनती हूं, मैं कर सकता हूं। आप मेहनत करो, दिन रात एक करो, ढंग से इन सब पांचों चीजों का ध्यान रखते हुए मेहनत करो, फिर देखना वो दिन आएगा जिस दिन आपके पास वो मैसेज आएगा, कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपका सिलेक्शन हो गया है, आपको ये बैंक मिला है, इस बैंक में ये पोस्ट मिली है। उस दिन आपके पापा पूरी गली में, पूरे मोहल्ले में, पूरी रिश्तेदारी में लड्डू ना बांट दें और वो खुशी से सबको बताएं कि मेरे बेटे ने, मेरी बिटिया ने ये करके दिखाया है। उस दिन का, उस दिन हो जाता है जिंदगी में जी ली हमने। वो एक दिन में जिंदगी जी लेता है इंसान जब उसके माँ बाप उसके ऊपर प्राउड फील करते हैं। हमने अपनी जिंदगी के 25 वर्ष निकाल दिए उनसे ये सुनने के लिए।
उस दिन तो जश्न होगा, उस जश्न के लिए आज खुद को रगड़ना पड़ेगा। गॉड ब्लेस यू। इस चैनल पे जो भी बच्चा पहली बार आया है, अगर आप चाहते हो कि मेरी तरफ से आपके लाइफ में, आपकी तैयारी में थोड़ा सा भी वैल्यू एडिशन हो रहा है, इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करके जाना। God bless you.